हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर वेलकम करता हूँ आपको अपने चैनल पे जिसका नाम है बागवानी। तो फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है वो गुलाब के बारे में है। जैसा कि आप लोग जान रहे होंगे कि ये अक्टूबर का महीना चल रहा है और इसके बाद जो है गुलाबों, या यूँ कहें कि आज से ही या इस मौसम से ही हमारे गुलाबों का जो मौसम है बिल्कुल स्टार्ट हो जाता है। यानी गुलाब में जो भी प्रक्रियाएँ हैं, जो भी काम है कुछ ऐसे, वो सभी जो है अभी से स्टार्टिंग हो जाती है अक्टूबर के महीने से। और ये थ्रू आउट द समझिए कि अप्रैल तक जो है या अप्रैल एंड तक जो है चलती ही रहती है, जिसमें आपको अच्छे फ्लावर, अच्छे फूल और आपकी जो है अच्छे ब्रांचेज, ये सारी चीज़ें आराम से पौधे में आती हैं बिना किसी परेशानी के। तो इसके लिए हमें अक्टूबर के महीने में, यानी यूँ कहें कि जो ये महीना है इसमें हमें क्या-क्या चीज़ें करनी होती हैं, उन सब चीज़ों के बारे में आज बातें करेंगे। और आज का जो मेन टॉपिक है, जो हमारा मेन विषय वो यही है कि जिन्होंने अभी तक, चूँकि प्रूनिंग का जो बेस्ट टाइम होता है वो माना जाता है कि अक्टूबर का फर्स्ट वीक अगर कर लिया जाए, आमतौर पे भारत के ज़्यादातर राज्यों में ये अक्टूबर का फर्स्ट वीक अच्छा माना जाता है, लेकिन कुछ जगहों पे मिड अक्टूबर और कुछ जगहों पे नवंबर फर्स्ट वीक तक भी ये किया जाता है। तो अभी जैसे मैं उत्तर प्रदेश का निवासी हूँ, तो हम लोगों को अक्टूबर का पूरा महीना जो है एक तरह से कह सकते हैं कि प्रूनिंग का माना जाता है। लेकिन इसमें जगह जगह पे टेम्परेचर वाइज अगर कहीं बारिश हो जा रही है तो वहाँ दस दिन आगे पीछे का डिफरेंस ज़रूर बन जाता है, जैसे कि इस साल मेरे यहाँ पे बना है। एक्चुअली हर साल मैं जो है प्रूनिंग एक से पाँच अक्टूबर के बीच में कर देता था, लेकिन इस साल मैंने प्रूनिंग नहीं कर पाया। इसका कुछ कारण था जो मैंने अभी पिछली वीडियो मैंने अभी डाली थी, उसमें मैंने साफ-साफ चीज़ों चीज़ों को दिखाया था, बताया था कि क्या कारण थे, किस वजह से मैंने प्रूनिंग नहीं की, क्योंकि यहाँ पे बारिशें जो है लगातार होती रहीं और बारिश के मौसम में बारिश नहीं हुई। अक्टूबर के स्टार्टिंग में बारिश स्टार्ट हुई जो कि लगभग आठ दस दिन तक चली, जिसकी वजह से प्रूनिंग करना संभव भी नहीं था और अगर कर भी देते तो उसमें डाईबैक के चांसेस या पौधे के ख़राब होने के चांसेस ज़्यादा थे। तो ये कारण रहा। कुछ जगहों पे प्रूनिंग हुई है, जहाँ पे बारिशें नहीं हुई हैं वहाँ पे लोगों ने प्रूनिंग करी है, क्योंकि ये सीज़न ही है। तो अभी आज का विषय मेरा इस टॉपिक पे बिल्कुल नहीं है। जो लोग ये सोच के आ रहे हैं कि अरे प्रूनिंग तो ऑलरेडी हो चुकी है, फिर इनकी वीडियो क्यों देखें, ये उनके लिए बिल्कुल नहीं है। एक्सपर्ट के लिए मैं वीडियो नहीं बनाता हूँ। मेरे वीडियोज़ उनके लिए होते हैं जिन्हें सीखना है या कुछ सीखने की चाहत है या जिन्हें आता नहीं है। मैं उनके लिए एक हेल्प मात्र आ, मैं हूँ कि एक छोटा सा जो है मेरा एक कंट्रीब्यूशन है इनमें, तो उनके लिए ये वीडियो है। तो आप लोग बस वही लोग देखिएगा। ज़्यादा मेरे वीडियो पे अक्सर ही मेरी वीडियो बड़ी होती है तो बहुत सारे लोगों को परेशानी होती है कि बेवजह का टाइम वेस्ट करते हैं।
तो अपना टाइम मत वेस्ट करिएगा आप लोग। मैं पहले इसीलिए बता देता हूँ कि ये उनके लिए नहीं है जो gulab ki pruning कर चुके हैं, ये उनके लिए है जिन्होंने अभी तक कुछ भी नहीं किया है, यानी यूँ कहें जो काफ़ी सुस्त थे लोग या जिन्हें थोड़ा सा ऐसा था कि उन्हें आता नहीं था, उन्हें लर्निंग करनी थी, या उनके लिए जिनके यहाँ मौसम ख़राब थे, बारिश नहीं हो पाई। तो इसमें हर तरह के लोगों को मैंने इंक्लूड किया है जिनकी प्रूनिंग या मल्चिंग या अन्य चीज़ें नहीं हुई हैं। और यही मेरे टॉपिक का, यही मेरा टॉपिक भी है, आप देख भी पा रहे होंगे थंबनेल वगैरह पे। तो अभी क्या करना है जिन्होंने बिल्कुल कोई काम नहीं किया है उनको मैं बता देता हूँ। जैसे कि ये पौधा है आपका, सपोज आपके भी पौधे ऐसे ही हैं जिनमें कुछ ब्रांचेज हैं, पत्तियां कुछ गिरी हैं, कुछ बची हैं, कुछ नए सूट्स वगैरह फुटा वगैरह हुए हैं। अभी मैं आपको नज़दीक करके दिखा दूं कि ये आप देख पा रहे हैं कि जैसे यहाँ देख रहे होंगे कि कुछ कुछ नए नोट्स भी एक्टिव हुए हैं। तो ऐसे पौधों के लिए हमें क्या करना है, कौन से ऑपरेशंस जो है इनमें करने हैं, तो इसके लिए मैं आपको दो तीन चीज़ें बताऊंगा बहुत ही सिंपल वे में। जैसे प्रोसेस तो बहुत सारे हैं, बहुत सारे एक्सपर्ट जो रोजेरियन हैं, बड़े रोजेरियन हैं, उन लोगों ने ऑलरेडी ये चीज़ें मेंशन की है कि आपको एक प्रोसेस होता है तीस से चालीस दिन पहले मल्चिंग करने का, फिर उसके बाद से पौधे के लिए डोरमेंसी का, फिर डोरमेंसी ब्रेक करने का, फिर प्रूनिंग करने का, प्रूनिंग के बाद के कुछ प्रोसेस होते हैं। तो इतना ज़्यादा मैं कॉम्प्लिकेटेड चीज़ों को नहीं बनाऊंगा आपके लिए, और मैं खुद भी इतना कॉम्प्लिकेशन में नहीं पड़ता हूँ। मेरा बड़ा इजी एंड कह सकते हैं कि बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट होता है जो बहुत सारे लोगों को पसंद भी नहीं आता है, बहुत सारे लोग उसको पसंद भी करते हैं। तो मैं आप लोगों के लिए बस ये कह रहा हूँ कि जिन्होंने अभी तक कुछ भी नहीं किया है वो दो तीन चीज़ें कर लें और प्रूनिंग भी फटाफट कर लें ताकि उनके रिजल्ट्स जो है लगभग लगभग अच्छे हो जाएं। लेकिन मैं ये नहीं कहता हूँ, मैं इसका कोई दावा नहीं करता हूँ कि आपके गुलाब बहुत ही ड्रास्टिक चेंज आ जाएगा, बहुत ही उम्दा हो जाएंगे, क्योंकि अगर आपने गुलाब पे मेहनत नहीं करी है तो उससे उतनी आउटपुट की अपेक्षा बिल्कुल ना करें, क्योंकि सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, अगर आपने वर्क नहीं किया है तो उसका प्रॉफिट भी आपको उतना नहीं मिलेगा। लेकिन हाँ ये है कि बर्बाद होने से बेहतर है गुलाब जो बेकार हो जाएंगे, सीजन में फ्लावरिंग अच्छी नहीं करेंगे, उनमें कुछ ना कुछ हम सिक्सटी सेवेंटी परसेंट का आउटपुट ले सकते हैं। बस ये थोड़े से दो चार चीज़ें करने पे, ये मेरा ट्राई एंड टेस्टेड फार्मूला है जो मैं करूँगा ऑपरेशन इस पर, ना कि ये कहीं से कोई सीखा है, ना किसी ने सिखाया है, ना ही ये कोई ऐसा है कि जिस पे मुहर लगी हो, किसी किताब में लिखा हो, मैं वहाँ से पढ़ के बता रहा हूँ। ये मेरा जैसे कह सकते हैं एक प्रैक्टिकल वे है, मैंने इसको किया है, इस पे रिजल्ट्स मिले हैं। और लगभग दो तीन बार मेरे साथ भी ऐसा होता है कि मैं कभी-कभी ऐसा हुआ है मेरे साथ कि मैं किसी साल प्रूनिंग नहीं कर पाया, या मेरे साथ ऐसा हुआ मैंने मल्चिंग नहीं करी, लेकिन रिजल्ट मैं लेता हूँ। तो अब कॉपी पेन लेके बैठ जाइए और ये जो लोगों ने प्रूनिंग नहीं करी है किसी भी कारणवश या मल्चिंग नहीं करी है किसी भी कारणवश, वो सारी चीज़ें पहले नोट कर लें। इसके लिए दो तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, मैं फटाफट आप लोगों को बता देता हूँ।
एक आप रख लीजिएगा
आपके पास जो भी Npk है, जैसे कि ये डब्बे में मैंने जो है बेस फोलियर का मिक्सचर रखा हुआ है, या आप बेस फोलियर रखिए या कोई भी ऐसा फीड जो आप अपने Cinder में लगे पौधे या मिट्टी में लगे पौधे के लिए यूज कर रहे हैं। ये देखिए, मैं मिट्टी और Cinder दोनों के लिए मैं बता रहा हूँ एक साथ। ये पौधा चूंकि मेरे पास एक रेफरेंस के लिए है कि ये Cinder में लगा पौधा है, इसके जगह मीडिया से आपको ज़्यादा नहीं है, कोई भी मीडिया हो सकता है, इसीलिए आप दोनों पे ये अप्लाई कर सकते हैं। कोकोपीट के लिए मैं नहीं बता रहा हूँ क्योंकि कोकोपीट में मेरा कोई बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है, इसलिए Cinder और मिट्टी के लिए बता रहा हूँ। तो एक कोई भी आपके पास फीड होना चाहिए। अगर कोई भी ऐसी कोई फीड नहीं है आपके पास है, मिक्स फीड नहीं है, तो आप सिंपल उन्नीस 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 खरीद के रख लीजिए, या आपके पास पहले से पड़ा होगा, सामान्यतः उन्नीस उन्नीस Npk उन्नीस उन्नीस या ट्वेंटी ट्वेंटी आपके पास पड़ा होता है, कोई भी कंपनी का हो ले लीजिए। अगर नहीं है, अगर आप नया ले रहे हैं तो हमेशा बेस फोलियर को तरजीह दीजिएगा, या किसी भी अच्छे कंपनी का वर्धमान का ले लीजिए, या और भी कंपनीज अच्छे आते हैं उनके ले लीजिए। कहने का मतलब है कि लोकल वगैरह या किसी ऐसे लेने से बेहतर है कि पैसा आप लगा ही रहे हैं तो ले लीजिए। बेस फोलियर मैं मानता हूँ काफ़ी उम्दा है, काफ़ी अच्छा है। तो एक फीड आप रखिए, कोई भी केमिकल मिक्सचर आप एक, एक रखना है आपको। इसके साथ साथ आपको बोन मील लेना है।
का सिंगल सुपर।
सुपर फास्फेट मैंने मिक्सअप कर दिया है, लेकिन आपको मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप सिंगल सुपर फास्फेट मिक्स करके लीजिए। ये सिंपल जो है आप बोन मील ही लीजिएगा।
तीसरा जो सबसे।
सबसे खास चीज़ है वो ये है कि आपके पास एक माइकोराइजा करके या कोई राली गोल्ड करके आता है, टाटा राली गोल्ड। मैं इसको सीधे इसलिए नहीं दिखा पा रहा हूँ क्योंकि मैंने यहाँ से पैकेट फाड़ा है। अब मैं एक बार आपको कोशिश कर रहा हूँ दिखाने की कि ये गिरे ना। ये देखिए, ये है राली गोल्ड, टाटा राली गोल्ड करके है। ये एक आपके पास होना चाहिए। ये एक्चुअली में माइकोराइजा होता है, तो आप जो है इसको एक चीज़ें रखनी है। टोटल आपको तीन चीज़ ही रखना है, इसके अलावा चौथी कोई चीज़ आपको नहीं लेनी है। अब हमें स्टार्टिंग कैसे करनी है, मैं आपको जूम करके और जो भी हम ऑपरेशन पहले मिट्टी में करेंगे वो क्या करेंगे उसके बारे में बताता हूँ। और एक चीज़ हमेशा ध्यान रखिएगा, ये प्रोसेस जैसे आज ये वीडियो मैं अपलोड करूँगा, आज है हमारे यहाँ सत्रह अक्टूबर, तो अगर सत्रह अक्टूबर को मैं डाल रहा हूँ तो ये अट्ठारह अक्टूबर से आप अप्लाई करना स्टार्ट कर दीजिएगा। अट्ठारह अक्टूबर को ये काम शुरू करिएगा और इससे आगे जितने भी दिन मैं बताता हूँ अपना काम वो कंप्लीट करिएगा। तो एक बार जूम करते हैं और प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, ये मीडिया मैंने जो है जूम कर लिया है। अब आप देख पा रहे हैं कि ये आपके पास ये सारी चीज़ें, ये Cinder है, Cinder में आपको लगाना है, ये पौधे का तना है। अब हमें पहला प्रोसेस क्या करना है, सबसे पहले जैसे कि आज सत्रह तारीख है तो या तो आज शाम को कर लीजिए या कल अट्ठारह तारीख को कर लीजिए। सबसे पहले आपको थोड़ा-थोड़ा किनारे से हल्का सा Cinder जो है हटा देना है और बहुत ही सावधानी से करिएगा, किसी भी लकड़ी से कर सकते हैं या किसी भी चीज़ से। ये मैं शॉर्टकट या यूँ कहें कि एक आपको मैं डीआईवाई बता रहा हूँ, जो है एक इजी प्रोसेस की आप जो है अगर पिछड़ गए हैं या आपने किसी कारणवश ये काम नहीं किया है और लेट हो गया है, या जैसे मेरा भी अक्सर हो जाता है, तो मैं ये चीज़ें कर लेता हूँ। ये किसी ने बताया नहीं है, इस पे किसी चीज़ की मोहर नहीं लगी है कि ये सत्य है या असत्य है। ये प्रैक्टिकल वे में बिल्कुल प्योर है, सत्य है, इसलिए मैं इसको आपको बता रहा हूँ। ऐसे आपको थोड़ा-थोड़ा Cinder हटा देना है और ये Cinder ऊपर चढ़ाना है ट्रंक के ऊपर। जो ये तना है इसके ऊपर आप इसको चढ़ा दीजिए। और आप देख रहे हैं कि वाइट जो रूट्स है, इसकी रूट्स थोड़ी-थोड़ी दिखनी स्टार्ट हो गई है। अब हमें दो तीन चीज़ें कर लेनी है। ये मैं आपको बता दूं, देखिए थोड़ा सा और हल्का सा उठा लेंगे और निकाल के बाहर गिराने की ज़रूरत नहीं है। ये बारह इंच का गमला है या दस इंच का गमला है या मिट्टी है, मिट्टी में भी यही सेम चीज़ करेंगे। मिट्टी को थोड़ा सा किनारे पे हटा देंगे। और ये गमले में लगे हुए पौधों की बात कर रहा हूँ, ज़मीन में लगे हुए पौधों के लिए तो आप एक मिक्स फीड बनाइए, गोबर की खाद, वर्मी, डीएपी, जो भी चीज़ें हैं, एसएसपी, उनका एक मिक्सचर बना करके आप गुड़ाई करके उसके किनारे डाल दीजिए और दूसरे दिन, तीसरे दिन, चार, दो तीन दिन छोड़ के पानी उसमें दे दीजिए। वो फिर उसके बाद एक हफ्ते दस दिन बाद आप प्रूनिंग कर दीजिए। मिट्टी का तो बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट है, आपको डीडी किसान वगैरह चैनल पे ईजिली मिल जाएगा। तो ये मैंने कर दिया है। अब इसमें क्या करना है कि थोड़ा-थोड़ा बोन मील, जैसे मैंने थोड़ा सा बोन मील लिया, इसमें सिंगल सुपर फास्फेट ऐड है, तो ये हल्का सा एक बहुत पतली सी लेयर आपको ऐसे किनारे डाल देनी। इतना मत डालिए कि वो कहीं बर्निंग वगैरह क्रिएट करे। तो ये जो है मैंने ऐसे डाल दिया। बहुत ज़्यादा भी नहीं डालना है क्योंकि ये ऑर्गेनिक मैटर है, जल्दी डिकम्पोज होता नहीं है, धीरे-धीरे होता है और टाइमिंग भी ज़्यादा हो गई है, तो इसलिए बहुत ज़्यादा नहीं, बस इतना कि तीन से चार ग्राम पाँच ग्राम में ये पूरा कवर अप हो गया। अब इसके बाद आपको करना क्या है, ये आपने डाल दिया और अब आपको इसको धीरे-धीरे कवर करना है। इसमें कोई भी वर्मी वगैरह कुछ नहीं डालना है क्योंकि अब वो टाइम निकल चुका है जो मल्चिंग वगैरह हम करते थे। तो ये चीज़ है। अब आप इसको ऐसे फुली कवर अप कर देंगे और कवर अप करने के बाद थोड़ा सा ये आपने काम कर दिया। इसके बाद आपके पास माइकोराइजा है या कोई भी रूट इन्हांसमेंट के लिए आपके पास कोई भी ऐसा fertilizer है, ये जैसे मैंने ले लिया दो तीन ग्राम ये होगा। अब इसको क्या करना है, ऐसे ऊपर ऊपर बिखेर देना है इसके। ये बहुत छोटे दाने होते हैं टाटा राली गोल्ड के, ये कोई भी कंपनी आप ले सकते हैं। वैसे टाटा राली गोल्ड जो है ट्राई एंड टेस्टेड है। वैसे ये आप इफ़को में जाएंगे तो उसमें शायद भूमि गोल्ड करके कुछ आता है और ये गोल्ड करके जो है ये चीज़ें मिलती हैं। तो ये मैंने इसमें डाल दिया।
अब इसमें करना क्या है कि जैसे आज मैंने कर दिया ये, अगर आज वीडियो अपलोड हुई आज सत्रह तारीख है, आप तो ये काम बहुत ईजिली आप कर पाएंगे। इतना करने के बाद आपको बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ये इतना करने के बाद आप इसको पानी वगैरह अभी मत दीजिए। जैसे आज आप सत्रह तारीख को कर लिए, शाम को ऐसे छोड़ देना है कि रात की ठंडी हवा या जो भी चीज़ें हैं इसके ऊपर पड़े। नेक्स्ट डे आप जब वाटरिंग करने जाएंगे, वाटरिंग करने से पहले आप इसमें थोड़ा सा केमिकल फीड एक बार, जैसे ये नहीं कि आप बहुत ज़्यादा दे रहे हैं, अगर ये आठ इंच का गमला है या सात इंच का गमला है तो इसमें कम से कम दो ग्राम तक, एक से डेढ़ ग्राम दो ग्राम तक आप ऐसे फीड लीजिएगा। पानी में नहीं घोलना है, हल्का सा ऊपर जो है, बहुत हल्का सा ऐसे ऊपर जो है डाल दीजिएगा, बस इतना। इतना डालने के बाद आप इसमें वाटरिंग करिएगा अर्ली इन द मॉर्निंग अट्ठारह तारीख को। जैसे सत्रह तारीख को आपने ये मल्चिंग किया, अट्ठारह तारीख को सुबह पानी देना है, तो सुबह आप ऐसे पहले गमले में डाल देंगे। उसके बाद आप जो है इसमें वाटरिंग करेंगे। वाटरिंग कैसे करेंगे मैं वो भी आपको बता देता हूँ। तो ये चीज़ें आप करने के बाद अब इसमें पानी देंगे। पानी कितना देना है, जैसे कि मेरा ये एक लीटर का मग है तो इसमें पानी इतना देना है कि नीचे से ड्रेनिंग ना हो। और ये जो मैंने माइकोराइजा और बोन मील और ये जो फीड दिया है, ये सारा इसके मीडिया में इकट्ठा होके उसमें गर्माहट पैदा करे, यानी कि उसके रूट को प्रेशर क्रिएट करे ताकि नई रूट जल्दी से जल्दी आए और ग्रोथ स्टार्ट हो, यानी डोरमेंसी बने भी। डोरमेंसी तो ऑलरेडी है क्योंकि आपने कुछ खिलाया पिलाया नहीं है, डोरमेंसी ब्रेक हो ताकि हम प्रूनिंग के लिए जो है आगे बढ़ सकें। तो आपको बस हल्का हल्का पानी इसमें ऐसे दे देना। अब ये नहीं सोचना है कि जो मैंने फीड दिया है केमिकल वो एक्सेस हो जाएगा, एक्सेस नहीं होगा क्योंकि देखिए आपने काफ़ी टाइम से इसमें कुछ दिया नहीं है। बस पानी इतना दे देना है कि जो आपका मीडिया है वो हल्का सा मॉइस्ट हो जाए। और कोशिश ये करना है कि आपको आठ दस इंच का गमला है तो एक लीटर आधा लीटर तक पानी जो है इसमें डाल दीजिए ताकि मीडिया में वो पहुंच जाए। बहुत हल्की फुल्की ड्रेनिंग होती है तो होने दीजिए। तो ये इतना जो है काम कर लेना है। अब ये इतना काम करने के बाद और क्या आगे प्रोसेस होता है उसके लिए आपको दो चार दिन, पाँच दिन, छः दिन वेट करना है। जैसे अगर आपने अट्ठारह तारीख तक ये पूरा कंप्लीट प्रोसेस कर लिया, वो उसके बाद आपको करना है वेट कम से कम चार से पाँच दिन, यानी कि अगर अट्ठारह को किया तो अट्ठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, यानी कि ये अब आपको प्रूनिंग करनी है पच्चीस तारीख को या चौबीस तारीख को। तो चौबीस पच्चीस तारीख तक हम वेट करेंगे। चूँकि मैं ये वीडियो बना रहा हूँ इसलिए ये मान के चलते हैं कि अब चौबीस तारीख आ गई है, ठीक है। तो इसमें ये मत कहिएगा अरे सर आप तो तुरंत का वीडियो बना रहे हैं, ऐसा नहीं है। ये मैं बस आपको बता रहा हूँ कि ये काम आपको करना है।
और देखिए मैं रिस्क ले रहा हूँ कि पौधा कहीं ख़राब वगैरह ना हो जाए, लेकिन ये सिर्फ आपको समझाने के लिए है कि आज ही मैंने खाद डाला, आज ही प्रूनिंग कर रहा हूँ, कहीं मेरे पौधे मर ना जाए, तो ऐसा नहीं होगा, क्योंकि ये मेरा ट्राई एंड टेस्टेड फार्मूला है कि मैंने इसको किया हुआ है, ये ऑपरेशन मैंने करे हुए हैं, तो मरने का तो कोई सवाल नहीं है। और ये देखिए लॉलीपॉप रोज़ है जो काफ़ी पॉपुलर रोज़ है, काफ़ी सुंदर रोज़ है। तो ये चीज़ें हैं। अब इसमें करना है प्रूनिंग, तो हम एक पॉज लेंगे और 24 तारीख यानी कि जो है मेरे एक वीडियो के माध्यम से कि 24 से 25 तारीख में हम प्रूनिंग करेंगे, उस समय क्या करना है।